हेलो स्टूडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक Mean, Median और mode के बारे में जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। वह मान जो पूरे समूह का प्रतिनिधित्व करता है केंद्रीय प्रवृत्ति का मान कहलाता है। केंद्रीय प्रवृत्ति को मापने के लिए तीन विधियों Mean, Median और mode का प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग एक एक करके सभी को समझ लेते हैं। अब हम लोग Mean को समझ लेते हैं। Mean को मध्यमान या समानांतर माध्य या औसत भी कहते हैं। समस्त प्राप्तांकों के योग में प्राप्तांकों की संख्या से भाग देने पर जो प्राप्त होता है उसे मध्यमान या औसत कहते हैं। अर्थात किसी श्रृंखला के सभी अंकों के योग में कुल अंकों की संख्या से भाग देने पर जो मान या मूल्य प्राप्त होता है वह मध्यमान या समानांतर माध्य या औसत कहलाता है।
इसे हम लोग एक उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं। दस छात्रों ने किसी परीक्षा में twenty five, fifteen, seventeen, thirty, forty, forty five, thirty, thirty five और ट्वेंटी एट अंक प्राप्त किए, तो मध्यमान इसका निकालना है। यहाँ आंकड़ा अव्यवस्थित है। अव्यवस्थित आंकड़ों के लिए Mean या मध्यमान निकालने का फार्मूला समेशन एक्स अपॉन एन होता है। यहाँ समेशन एक्स प्राप्त अंकों का योग है। कुल प्राप्तांकों को जोड़ने पर 285 आया और एन प्राप्तांकों की संख्या का योग है। यहाँ एन 10 है, इसलिए Mean या मध्यमान equal to summation x upon n अर्थात 285 अपॉन 10 होगा। इसे सॉल्व करने पर Mean या मध्यमान 28.5 आएगा।
अब हम लोग medean को समझ लेते हैं। medean को मध्यांक या माध्यिका भी कहा जाता है। मध्यांक किसी वितरण में वह बिंदु है जिसके नीचे 50% एवं जिसके ऊपर 50% प्राप्तांक होता है। इस प्रकार मध्यांक समूह के प्राप्तांकों के मध्य में होता है जो उसे दो बराबर भागों में बांटता है। यह समूह को दो बराबर भागों में इस प्रकार से बांटता है कि एक भाग के सारे प्राप्तांक उससे छोटे होते हैं तथा दूसरे भाग के सारे प्राप्तांक उससे बड़े होते हैं। अतः मध्यांक वह प्राप्तांक है जिससे कम और अधिक अंक पाने वाले छात्रों की संख्या बराबर रहती है।
यदि समस्त प्राप्तांकों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो उस श्रेणी का मध्य प्राप्तांक ही मध्यांक कहलाएगा। यही मध्य प्राप्तांक श्रेणी को दो बराबर भागों में बांटता है। इसे एम द्वारा प्रदर्शित किया जाता है।
इसे हम लोग एक उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं। यहाँ एक क्वेश्चन है, six, twelve, ten, sixteen, thirteen, fifteen, fourteen प्राप्तांकों का मध्यांक निकालना है। यहाँ प्राप्तांक विषम या ऑड नंबर में है। विषम संख्या के लिए मध्यांक या मीडियन निकालने का formula n plus one upon two होता है। यहाँ n प्राप्तांकों की कुल संख्या है। इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग डेटा को आरोही या अवरोही क्रम में रख लेंगे। यहाँ प्राप्तांकों की कुल संख्या n सेवन है। इसे सॉल्व करने पर एट अपॉन टू आएगा, अर्थात फोर्थ आइटम। व्यवस्थित अंकों में चौथा आइटम या पद थर्टीन है, इसलिए मध्यांक या मीडियन थर्टीन होगा।
अब हम लोग mode की ओर चलते हैं। mode को बहुलक या बहुलांक भी कहा जाता है। बहुलक वह प्राप्तांक है जो सबसे अधिक बार आता है, अर्थात जिसकी आवृत्ति सर्वाधिक होती है, बहुलक कहलाता है। अर्थात बहुलक वह मान है, वह मूल्य है जो आवृत्ति वितरण में सर्वाधिक बार आता है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
इसे भी हम लोग एक उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं। एक परीक्षा में दस छात्रों के प्राप्तांक seven, nine, ten, fifteen, nine, six, nine, eleven, six और नाइन है। इन प्राप्तांकों को सबसे पहले हम लोग आरोही क्रम में रख लेते हैं। इस आवृत्ति वितरण में नाइन की पुनरावृत्ति सबसे अधिक है, इसलिए mode या बहुलक नाइन होगा। इस प्रकार हम लोगों ने आज के वीडियो में Mean, medean और mode के बारे में जाना और समझने का प्रयास किया। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।